प्यारे बच्चों, एक नए चैप्टर की शुरुआत करने वाले हैं, रॉक अर्थात चट्टान। अर्थ का जो क्रस्ट है वो मुख्य तौर पर रॉक का ही तो बना हुआ है। रॉक के बारे में हम कह सकते हैं ये एक या एक से अधिक मिनरल्स का एक ग्रुप है, अर्थात aggregate of one or more minerals. Rock की खासियत मैं बताऊं बच्चों, रॉक हार्ड भी हो सकता है जैसे Granite, और इसके अलावा रॉक सॉफ्ट भी हो सकता है। सबसे बड़ा एग्जाम्पल soapstone, ये चट्टान है, एक चट्टान का उदाहरण है soapstone, ये एक सॉफ्ट रॉक है। रॉक ब्लैक भी हो सकते हैं, जैसे एक एग्जाम्पल के तौर पर मैं बताऊं Gabbro. Gabbro जो रॉक है ये एक ब्लैक कलर की चट्टान है। दूसरा वाइट कलर की चट्टान का एग्जाम्पल बताऊं quartzite, तो रॉक वाइट कलर में भी हो सकता है। और इम्पोर्टेंट चीज़ याद रखिएगा, स्टडी ऑफ रॉक पेट्रोलॉजी कहलाता है, अर्थात ऐसा विज्ञान जिसमें हम रॉक की स्टडी करते हैं उसे पेट्रोलॉजी कहते हैं। एक क्वेश्चन मैं आपसे पूछता हूँ, कमेंट करके ज़रूर जवाब दीजिएगा कि स्टडी ऑफ सॉइल क्या कहलाता है। ये पिछले चैप्टर में मैंने आपको डिटेल में बताया भी हुआ है। प्यारे बच्चों, इस चैप्टर का जो सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है ना, ये Types of rocks है। 99% जो प्रश्न है इसी टॉपिक से आते हैं, Types of rocks. देखिए, तीन प्रकार की चट्टानें होती हैं मुख्य रूप से। पहला Igneous Rock, जिसे आग्नेय चट्टान कहते हैं। दूसरा Sedimentary rocks, जिसे अवसादी चट्टानें हिंदी में कहते हैं। और तीसरा Metamorphic rocks, कायांतरित चट्टान या रूपांतरित चट्टान भी इसे कहते हैं। सबसे पहले Igneous Rock के बारे में पढ़ना है हमें, क्योंकि आगे की दो चट्टानें जो है ना, सेडिमेंट्री और मेटामॉर्फिक, ये इग्नियस पर ही डिपेंड करती हैं, तो Igneous Rock को अच्छे से हमें पढ़ लेना है। Igneous Rock में जो इग्नियस शब्द है इस पर थोड़ा गौर कीजिए। ये इग्नियस शब्द इग्निस से बना हुआ है। इग्निस एक लैटिन शब्द है जिसका मतलब होता है फायर। तो अगर मैं पूछूं फॉर्मेशन कैसे होता है Igneous Rock का, तो आप कहेंगे जब मैग्मा अथवा लावा पृथ्वी के अंदर से बाहर आता है और बाहर आकर ठंडा हो जाता है तो एक चट्टान का निर्माण होता है जिसे Igneous Rock कहते हैं। नाम से स्पष्ट हो रहा है इस, इसमें इग्निस जो शब्द था इसका मतलब क्या था, फायर। तो यहाँ पे लावा अथवा मैग्मा की तुलना आप आग से कर ही सकते हैं। जब मैग्मा अथवा लावा ज़मीन के अंदर से बाहर आकर ठंडा होता है तो एक चट्टान का रूप धारण कर लेता है, इसी को तो Igneous Rock कहते हैं। तो यहाँ पर मैग्मा और लावा दो शब्द हैं, इसको सबसे पहले क्लियर कर लीजिए। देखिए प्यारे बच्चों, ज्वालामुखी इरप्शन के दौरान जो हॉट मटेरियल बाहर आता है, जिसे हॉट मोल्टन मटेरियल आप कह सकते हैं, जब ये सतह के ऊपर आ जाता है, मतलब पृथ्वी के अंदर से बाहर सतह के ऊपर आ जाता है, बाहरी वातावरण में आ जाता है, तो ये लावा कहलाता है।
जब ये हॉट मटेरियल बाहर आता है लेकिन पूरी तरीके से बाहर सतह तक नहीं पहुंच पाता, अंदर ही पृथ्वी की क्रस्ट में ही फंसा रह जाता है, ज़मीन के निचले हिस्से में ही फंसा रह जाता है। बहुत अंदर से निकलने के बाद जो क्रस्ट वाला हिस्सा उसमें आकर फंस जाता है और धीरे धीरे ठंडा हो जाता है, तो भी एक चट्टान का रूप धारण कर लेता है। तो जो ये क्रस्ट में ये हॉट मटेरियल आकर फंस जाता है, इसको मैग्मा कहा जाता है। तो मैग्मा और लावा क्या है? जो बाहरी वातावरण में हॉट मटेरियल आ गया है वो लावा कहलाएगा, जो ज़मीन के अंदर ही फंसा रह गया उसे मैग्मा कह देंगे। अब ये मैग्मा अथवा लावा के ठंडा होने से जिस रॉक का निर्माण होता है इसे Igneous Rock कहते हैं और इसे प्राइमरी रॉक भी कहते हैं। प्यारे बच्चों देखिए, जो बाहरी सतह पर लावा ठंडा होकर चट्टान का रूप धारण करेगा ना, ये जानते हैं इसे Extrusive igneous Rock कहेंगे। Extrusive igneous Rock जो बाहर आ गया, जो मैग्मा ये क्रस्ट में ही आकर फंस गया और यहाँ पर ठंडा होकर चट्टान का रूप धारण कर लिया, इसे कौन सी Igneous Rock कहेंगे? तो इसे Intrusive igneous Rock कहेंगे। ये याद रखिए। अगर मैं आपसे एक प्रश्न पूछूं, सबसे पहले आप बताइए कि लावा और मैग्मा इन दोनों में से सबसे पहले तेज़ी से ठंडा कौन होगा? तो आप कहेंगे तेज़ी से ठंडा तो लावा होगा, क्योंकि लावा बाहरी सतह पर आ गया है, बाहरी वातावरण के संपर्क में है, तो जल्दी से ठंडा हो जाएगा। मैं कहूँगा बिल्कुल सही। और धीरे धीरे स्लोली जो ठंडा होगा वो कौन, क्या ठंडा होगा? वो मैग्मा जो होगा वो धीरे धीरे ठंडा होकर चट्टान का रूप धारण करेगा, जो क्रस्ट के अंदर है, ज़मीन के नीचे है। अर्थात कहें इंट्रूसिव जो Igneous Rock है वो धीरे धीरे ठंडा होने के बाद रॉक बनता है। तो इसमें अंतर क्या है, खासियत क्या है? तो याद रखिए, जब हॉट मटेरियल तेज़ी से ठंडा होकर रॉक का रूप धारण करता है ना, तब रॉक के अंदर, चट्टान के अंदर जो मिनरल्स है उसके पार्टिकल छोटे छोटे और स्मूथ पार्टिकल होंगे। अर्थात कह सकते हैं कि उस चट्टान के अंदर स्मॉल क्रिस्टल होंगे। आप देखने पर भी पता लगा सकते हैं, वो आपको ऐसे रॉक दिखाई देंगे जिसमें चमक कम होगी, जो रफनेस वाले चौक रॉक होंगे जिसमें रफनेस होगी। उदाहरण के लिए बेसाल्ट रॉक। तो बेसाल्ट रॉक किस टाइप का रॉक है? तो आप कहेंगे ये Extrusive igneous Rock है, क्योंकि ये बाहर सतह पर आकर ठंडा होकर रॉक का रूप धारण करता है।
और दूसरा एग्जाम्पल, जब ये हॉट मोल्टन मटेरियल धीरे धीरे ठंडा होगा तो इसके अंदर जो मिनरल्स के कण हैं वो बड़े बड़े होंगे। अर्थात हम कह सकते हैं कि ऐसी रॉक में, ऐसी चट्टान के अंदर लार्ज क्रिस्टल का निर्माण होगा, इसके अंदर लार्ज क्रिस्टल वाला ये रॉक होगा। तो देखने पे पता लग जाएगा, चमकदार आपको ये दिखाई देंगे, इसमें अलग सी चमक ही होगी। जैसे Granite एक एग्जाम्पल है। Granite किस टाइप का रॉक है? तो ये Intrusive igneous Rock है, क्योंकि ये जो मैग्मा है बाहर नहीं निकल पाता, ज़मीन के अंदर क्रस्ट में धीरे धीरे ठंडा होता है। तो होप आपको समझ में आ गया होगा Intrusive igneous Rock और extrusive igneous rock. Intrusive igneous rock वो है जो पृथ्वी के अंदर जो क्रस्ट वाला भाग है इसमें इसका निर्माण होगा, और बाहरी सतह पर Extrusive igneous Rock का निर्माण होगा। तो Igneous Rock के कुछ एग्जाम्पल मैं आपको बता दूं, जैसे Granite. तो Granite इसके कण कैसे होंगे, इसके अंदर जो मिनरल्स के कण होंगे ये बड़े होंगे, तो ये क्या है, ये Intrusive igneous Rock का एक एग्जाम्पल है। ऐसे ही Gabbro, ये भी एक प्रकार का Intrusive igneous Rock का एग्जाम्पल है, क्योंकि धीरे धीरे ठंडा होने के बाद इस टाइप की चट्टान का निर्माण हुआ है। ऐसे ही पेगमाटाइट, ये भी एक Intrusive igneous Rock है। और चौथा बेसाल्ट, बेसाल्ट ये अलग ही है, ये Extrusive igneous Rock है, क्योंकि यहाँ पर लावा बाहरी सतह पर आकर ठंडा होकर इस टाइप का रॉक का निर्माण करता है। ऐसे ही ब्रेसिया, इसके भी जो मिनरल्स के कण होंगे बहुत फाइन पार्टिकल होंगे, बहुत फाइन इसके पार्टिकल होंगे, तो ये भी एक Extrusive igneous Rock है। और ऐसे ही टफ, ये भी एक प्रकार का Extrusive igneous Rock का एग्जाम्पल है। तो मैंने तीन यहाँ पर Intrusive igneous Rock का एग्जाम्पल आपको दे दिया और तीन Extrusive igneous Rock का एग्जाम्पल दे दिया। तो उम्मीद है आग्नेय चट्टान अर्थात Igneous Rock के बारे में अच्छे से समझ में आपको आ गया होगा। Thank you. प्यारे बच्चों, Indian Geography का क्लास सिक्स से क्लास ट्वेल्थ जो एनसीईआरटी समरी कोर्स है वो SHRI ADDA application पर लॉन्च हो चुका है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में SHRI ADDA application का लिंक है, एप्लीकेशन को इंस्टॉल कीजिए, इस कोर्स को ज्वाइन कीजिए। बेहतरीन कोर्स है ये, जो आपके सारे बेसिक क्लियर कर देगा। ये सभी क्लासें पूरी एनिमेशन की सहायता से होंगी, तो सब कुछ आप बारीकी से समझ सकते हैं, और वो भी बहुत कम समय में।